Hello my babies, how are you all? I hope you all are happy and healthy at your home. I am your Krina ma'am. Now tell me, आपने अपने प्रीवियस सेशन में कौन से व्यंजन सीखे? आपको याद है?
देखो बच्चों, ये व्यंजन हमने सीख लिए हैं। तो बच्चों, अब हम व्यंजन को एक एक करके देखेंगे। क, ख, ग, घ, अंग, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ।
So now we will revise them with pictures.
ये व्यंजन क है। क से कमल, क से कबूतर। ये व्यंजन ख है। ख से खत, ख से खरगोश। ये व्यंजन ग है। ग से गुलाब, ग से गज। ये व्यंजन घ है। घ से घर, घ से घंटी। ये व्यंजन अंग है। अंग खाली, अंग से कोई शब्द नहीं बनता। ये व्यंजन च है। च से चूहा, च से चम्मच। ये व्यंजन छ है। छ से छड़ी, छ से छिपकली। ये व्यंजन ज है। ज से जलेबी, ज से जोकर। ये व्यंजन झ है। झ से झंडा, झ से झोपड़ी। ये व्यंजन इय है। इय खाली, इय से कोई शब्द नहीं बनता। ये व्यंजन ट है। ट से टमाटर, ट से टब। ये व्यंजन ठ है। ठ से ठप्पा, ठ से ठठेरा।
So today we will learn new व्यंजन ड।
ड से डमरू, ड से डमरू। ड से डमरू डम डम बोले, बंदर नाचे और हम सब भी डोले। बच्चों, डमरू की आवाज़ डम डम होती है।
ड से डाकिया, ड से डाकिया। डाकिया मतलब पोस्टमैन। डाकिया साथ में डाक लाता है। ड से डाकिया, ड से डाक। ड से डाकघर, ड से डाकघर। डाकघर मतलब पोस्ट ऑफिस। बच्चों, हमने अभी डाकिया का पिक्चर देखा ना, तो डाकिया कहाँ काम करता है? डाकिया डाकघर में काम करता है। ओके। ड से डाली, ड से डाली, पेड़ की डाली। इंग्लिश में हम उसे ब्रांच बोलते हैं। ड से डलिया, ड से डलिया। डलिया मतलब छोटी बास्केट जिसमें हम फल या फूल रखते हैं। ड से डफली, ड से डफली। ड से डफली बजाओ जी, डफली की धुन सुनाओ जी। ड से डिब्बा, ड से डिब्बा। डिब्बा मतलब बॉक्स जिसमें हम अपना सामान संभाल कर रखते हैं। ड से डोली, ड से डोली। बच्चों, डोली आपने शादी में देखी होगी, है ना? शादी में लड़की को डोली में बिठा के लाते हैं। ड से डोरी, ड से डोरी। डोरी मतलब स्ट्रिंग। डोरी जो धागे से थोड़ी मोटी होती है। ड से डंडा, ड से डंडा। डंडा मतलब स्टिक। ड से डंडा घुमाओ जी, अपना खेल दिखाओ जी। ड से डबल रोटी, ड से डबल रोटी। डबल रोटी मतलब ब्रेड। ड से डबल रोटी खाओ जी, अपनी भूख मिटाओ जी।
ड से डोसा, ड से डोसा। बच्चों, डोसा किसको पसंद है? बताओ बताओ। मुझे तो बहुत पसंद है। डोसा खाने में बहुत टेस्टी होता है। बच्चों, आपको भी पसंद है? मम्मा बनाती होगी ना आपके लिए।
ड से डगर, ड से डगर। डगर मतलब वे, पाथ, रास्ता। रास्ता वो ज़्यादातर कच्चा होता है। कच्चे रास्ते को डगर कहते हैं।
ड से डायरी, ड से डायरी। मम्मा और दादी डायरी में घर का हिसाब रखते हैं।
अब मैं आपको वर्कशीट देती हूँ।
व्यंजन पहचान कर चित्र में रंग भरो। ड से डमरू। बच्चों, आपको ये डमरू में आपके मनपसंद रंग भरने हैं। ये वर्कशीट आपको आपकी Hindi workbook page number thirty five पर करना है।
I hope you all have enjoyed learning through the video. Okay children, bye bye. See you tomorrow. Have a nice day.